शहर के कुख्यात दुरलफ कश्यप गैंग ने एक बार फिर सोसल मीडिया पर गैंग का वीडियो अपलोड किया है वीडियो सामने आने के बाद पुलिस महकमा भी सतर्क हो गया है दरसल संसनीक है इस वीडियो में बरखास्त पुलिस आरक्षक और इंदौर में हत्या के आरोप के साथ अन्य बदमास लोडेड इंसांस राइफल लेकर पार्टी करते नजार आ रहे थी रवीवार को मामला सामने आने पर स्स्पी सतेंद कुमार सुकले ने जाच का कहा है कम उम्र में गैंग चलाने वाले आरोपी कुख्यात दुल्लफ कश्यप की करीब दो साल पहले रंजिच के चलते हत्या कर दी गई थी मारे गए नया पुरा निवासी बदमाश दुल्लफ कश्यप की गैंग अभी सोसल मीडिया पर एक्टिव रहकर देहसत फैलाने का काम करती है गिरोह ने हाल ही में फेस्बुक पर महाकाल मंडली ग्रूप में एक वीडियो पोश्ट किया है वीडियो में व्यायाम घोटाले का आरोपी चैन बोहरा सस्पेंड आरक्षक और राहुलवा अन्य बदमाश एक कमरे में पार्टी मनाते नज़र आ रहे हैं इस दौरान गैंग के सदसे के हाथ में इंसान्स राइफल भी दिख रही है जिसे वें लोडेट बताकर साफधानी से एक दूसरे को देते नज़र आ रहे हैं वीडियो सामने आने के बाद सहर में लोग तरह-तरह के कयास लगाते नज़र आएं इंसान्स और्टोमेटिक राइफल है यह पुलिस या पैरा मिलिटरी फोर्स के पास होती है गैंग के पास राइफल के वीडियो के संबंध में SSP सुकले ने बताया कि वीडियो में दिख रहा आरक्षक राहूल है वह व्यापम मामले में सस्पिंड है मामले में जाच चल रही है राइफल उसी के पास है वीडियो अन जगह का हो सकता है वाइरल वीडियो में इंसास राइफल के साथ वीडियो में नया पुरा का चयन बहुरा नजर आ रहा है उसे करीब साल भर पहले रासुका में जेल भेजा था छूटने के बाद आरोपी फिर से घटना कर फरार हो गया था कुछ दिन पहड़े उसने अपने दोस्त के साथ इन दौर में बदमाश अनिल दिक्षित की गोली मार कर हत्या कर सोंसल मीडिया पर वीडियो पोस्ट किया था हाला कि वे चंडी गड़ से पकड़ा गया था ब्यूरे रिपोर्ट विराट 24 न्यूज